देखिए अब हमने लिया y is equal to sine inverse x और इसमें nth derivative निकालना है एट ज़ीरो, ठीक है। हमने बताया था कि इसको पहले वाले क्वेश्चन में हमने प्रूफ, एक प्रूफ था, एक y दो बार डिफ्रेंशिएट करो उसका एक प्रूफ था, फिर उसको n बार किया गया था उसका एक प्रूफ था, फिर y n zero निकाला था। यहाँ कुछ नहीं दिया हुआ है, तो n even है या ऑड है उसके लिए इवन ऑड नंबर पे पहुंचना पड़ेगा। वन चाहिए हमको एक बार डेरिवेटिव, इवन के लिए दो बार डेरिवेटिव चाहिए और फिर n बार डेरिवेटिव के लिए। तो पहले तो इसको आप एक बार डिफ्रेंशिएट करो, फिर दो बार डिफ्रेंशिएट करो, फिर n बार डिफ्रेंशिएट करो, उतना करना पड़ेगा, ठीक है। ये y बराबर sine inverse x पहला इक्वेशन है, इसका इस्तेमाल करेंगे। अब इसको हम डिफ्रेंशिएट करने जा रहे हैं, सावधान, differentiating equation one with respect to x. तो इसको हम y one लिख देना, क्या होगा sine inverse x का, one upon root one minus x square. अब देखो अगर दोबारा यहीं पर डिफ्रेंशिएट कर दोगे तो फिर इसको ऊपर ले जाओ, माइनस हाफ कर दो, ऐसा करो क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो इसको। इसको लिख सकते हैं y one under root one minus x square is equal to one. इसको इक्वेशन नंबर टू डाल दो क्योंकि वाई वन की जरूरत यहाँ से पड़ेगी हमको। क्यों? हाँ आपने कहा नहीं पड़ेगी, बोले नहीं पड़ेगी। अब इसको अगेन डिफ्रेंशिएट करिए, अगेन डिफ्रेंशिएटिंग इक्वेशन टू, तो यहाँ पर लगाएंगे प्रोडक्ट रूल, तो फर्स्ट फंक्शन वाई वन, यहाँ भी कर सकते थे ऊपर ले जा करके क्योंकि बहुत बड़ी वैल्यू तो है नहीं, कोई दिक्कत नहीं। इसका क्या हो जाएगा, वन माइनस एक्स स्क्वायर की पावर हाफ है ना, तो half minus one minus one by two into two x minus का ये तो आएगा कि बताएं कहाँ से आया, और plus second function under root one minus x square और वाई वन का वाई टू और वन का जीरो, इसको पहले लिख दूँ तो ये आएगा वाई टू, नहीं ये गलत कर दी, वन बाई टू भी तो आएगा यहाँ पर, n x power n minus one होगा, ये वन बाई टू है, y two under root one minus x square minus two two cut गया ना, x by under root one minus x square y one is equal to zero. अब आपको वाई टू चाहिए, यहाँ से मिल जाएगा, ये एलसीएम ले लो तो ये मल्टीप्लाई में आ जाएगा ना, तो क्या आ जाएगा one minus x square y two minus x y one is equal to zero. ये क्वेश्चन नंबर थ्री आ गया। वाई एट जीरो चाहिए, यहाँ से यूज़ करेंगे, वाई वन चाहिए, भाई जब वाई एन जीरो करोगे तो आप एक्स का मान क्या रखोगे, जीरो रखोगे ना, तो वाई पे भी रखना पड़ेगा, वाई वन पे भी रखना पड़ेगा, वाई टू पे भी रखना पड़ेगा। तो वाई वन मिल गया, वाई टू मिल गया, इसको नोट कर लीजिए क्योंकि अभी हम रब कर देंगे दोबारा आपसे पूछेंगे यहाँ कहाँ लिखा था, नोट करिए।
अब इसको क्या करेंगे, एन बार डिफ्रेंशिएट करेंगे। Differentiating equation 3 n times, differentiating equation 3 n times लिखा कैसे जाएगा, इसको लिखा जाएगा d n of y two one minus x square minus d n of x y one. किसका नियम लगाएँगे यहाँ पर, Leibnitz'Theorem। तो अब एक को u मानना है, एक को v, Leibniz आनी चाहिए आपको। एक का u मानना है, एक को v मानना है। किसको v मानेंगे, वन माइनस एक्स स्क्वायर को, क्योंकि इसका एक बार डेरिवेटिव माइनस टू एक्स होगा, दोबारा में टू हो जाएगा, तिबारा होगा नहीं। तो क्या फॉर्मूला होगा इसमें लेबनीज का बताइए, हमको नहीं याद है। D n of y two into y sorry into one minus x square plus n C one D n minus one of y two into d of one minus x square plus n C two D n minus two of y two into D two of one minus x square. ये तो पहले में लेबनीज लगाया हमने, आ रहा है कैमरे में, आ रहा है। माइनस, यहाँ पे आइए, यहाँ पर बड़ा सा ब्रैकेट लगा दिए, माइनस है ना बाहर, इसमें x को मानेंगे फर्स्ट फंक्शन। अच्छा एक बात समझिएगा, अगर वाई टू है तो डी एन माइनस टू तक ही हम जा ही सकते हैं, D n minus two of y two, क्योंकि भाई देखो इसको अब वाई टू बोले तो दो बार डिफ्रेंशिएट करना है और इसको फिर एन माइनस टू बार करेंगे तो इसी में एन माइनस टू प्लस हो जाएगा ना, तो एन बचेगा, तो वहीं तक लगभग जाता ही जाता है। अच्छा यहाँ पे आइए, क्या आएगा, D n of y one into x plus n C one D n minus one of y one into d of x, दोबारा करेंगे नहीं, इज इक्वल टू जीरो हो गया। ठीक है, अब इसको कैलकुलेट करिए, जरा कैलकुलेशन कहीं गलती ना हो, हमसे ये गलती बहुत जल्दी हो जाती है। इसको दो बार डिफ्रेंशिएट किया, क्या बन गया, y n plus two into, ये ऐसे लिखा रहेगा one minus x square plus n C one की वैल्यू क्या होती है, एन, इसको एन माइनस वन बार करेंगे क्या आएगा, वाई एन प्लस वन, और इसको एक बार करेंगे तो माइनस का two x plus n C two क्या होगा, n n minus one upon two into one, इसको एन माइनस टू बार करेंगे तो क्या आएगा, वाई एन, और इसको दो बार करेंगे तो क्या आएगा, माइनस का टू, ये माइनस अंदर जा रहा है, माइनस, इसको एन बार करेंगे तो क्या आएगा, y n plus one into x minus n, ये आएगा वाई एन इंटू एक्स का one is equal to zero. यहाँ तक पहुँच गए आप। हम्म, तो यहाँ से टू से टू कट गया। अब ज़रा एक तरफ शिफ्ट करें, इसको नोट करिए, अब देखिए इसको पहले लिखने अच्छा लगेगा, तो क्या हो जाएगा one minus x square y n plus two, यहाँ पे आइए वाई एन प्लस वन यहाँ पर भी है और वाई एन प्लस वन यहाँ पर भी है, तो यहाँ क्या लिखेंगे माइनस का two n x y n plus one और माइनस का x y n plus one. अच्छा वाई एन यहाँ भी है और वाई एन यहाँ भी है, तो ये आएगा प्लस एन, ये माइनस, माइनस लगा है ना, ये minus n n minus one y n यहाँ भी है, माइनस एन वाई एन यहाँ भी है, बराबर जीरो। अब ब्रैकेट खोलो जरा, मतलब ये उसको सॉल्व करो, ब्रैकेट ये नहीं, मतलब ये नहीं है, into y n plus two, देखो माइनस कॉमन है, ये आएगा two n minus one x y n plus one minus, देखो ब्रैकेट खोल रहे हैं हम, n square y n plus n y n minus n y n बराबर जीरो, ये कट जाएगा। तो ये प्रूफ हो गया one minus x square y n plus two minus two n minus one x y n plus one minus n square y n is equal to zero. Question number four, ninety percent case में यहाँ, यहाँ तक प्रूफ आपसे पूछा जाएगा, ठीक है। नाइन्टी परसेंट केस में आपको यहाँ से क्वेश्चन बन के आएगा, यहाँ तक प्रूफ करिए, ठीक है। लेकिन अगर केवल वाई एन जीरो कर दिया तो नाइन्टी के बाद दस परसेंट वाला क्वेश्चन हो गया जाकर के, क्योंकि उन्हें मालूम है कि इसको प्रूफ करने के लिए यहाँ तक तो आप पहुँचेंगे अपने आप, ठीक है। नोट करें, देखो ये चारों ही क्वेश्चंस थे, ये वाई की वैल्यू, ये वाई वन वाला, ये वाई टू वाला, ये वाई एन प्लस टू वाला। अब चारों में एक्स को जीरो कर दीजिए, क्योंकि आपको एक्स इज इक्वल जीरो पे वैल्यू निकालनी है। Putting x is equal to zero in equation one, two, three and four. ये रोमन नंबर में कहाँ से घुस गया आकर के साउथ अफ्रीका वाला, कोई दिक्कत नहीं। देखिए यहाँ एक्स को रखा जीरो, तो y की वैल्यू जीरो पे क्या आ जाएगी, y जीरो, जीरो आएगा। यहाँ पे x को रखा जीरो, x को रखेंगे जीरो, तो यहाँ पर आएगी वाई वन एट जीरो, क्या आएगी वैल्यू, वन आ जाएगी। यहाँ पे x को रखो जीरो, तो यहाँ क्या आएगी, वाई टू एट जीरो क्या आएगी, हैं जीरो आएगी। क्यों, ये तो वैल्यू जीरो हो गई ना। यहाँ रखोगे x को जीरो तो यहाँ वाई टू बचेगा, और जब यहाँ रखोगे तो यहाँ x को रखा जीरो तो आएगा y n plus two at zero, ये पूरा स्टेप जीरो हो गया, तो minus n square y n at zero, यानी यहाँ से क्या निकला, y n plus two at zero is equal to y n at zero. अब आप कहेंगे एन स्क्वायर, N square y n at zero. तो आप कहेंगे अरे वाह वाह वाह, ये तो मिल गया आपको वाई एन एट जीरो। नहीं भाई अभी नहीं मिला, इधर भी तो है ना। अब आपको वाई एन निकालना पड़ेगा। अब यहाँ पर दो केस लेके चलने पड़ेंगे, ये ध्यान रखिएगा। वाई वन यहाँ रख देते हैं, वाई की वैल्यू जीरो पे क्या आई है, जीरो, वाई वन की वैल्यू जीरो पे क्या आई है, वन, वाई टू की जीरो पे क्या आई है, जीरो, और ये तो हम लेके चलेंगे चलेंगे। तो नोट करिए इसको। अब देखिए यहाँ से चलता है थोड़ा सा ड्रामा। केस वन, पहला केस क्या है, व्हेन एन इज ऑड या एन इज इवन ले लेते हैं। तो एन इज इवन में करेंगे क्या, देखो ध्यान से, आपको पहले एन को क्या रखिएगा, वन, वन से स्टार्ट करेंगे ना, putting when n is equal to one रखेंगे, टू रखेंगे, थ्री रखेंगे, ऐसे रखेंगे वैल्यू। तो जब एन को वन रखेंगे, कहाँ, इक्वेशन नंबर फाइव में, बाई इक्वेशन फाइव, एन को वन रखो तो यहाँ क्या आ जाएगा, वाई थ्री एट जीरो आएगा, नहीं आएगा। तो यहाँ क्या आ जाएगा, one square into y one at zero आएगा। और वाई वन की वैल्यू क्या निकाल चुके हैं आप, वन, ये इक्वल टू लगा है, यानी इसकी वैल्यू आ गई वन स्क्वायर इंटू वन। जानबूझ के हम उसको मल्टीप्लाई नहीं कर रहे हैं, तो सिमेट्री चाहिए ना। एन को रखो टू, टू कैसे रखेंगे आप, तो टू को रख, आपने बोल ही दिया ना एन इवन है ना, ऐ, तो एन को रखो आप टू, टू रखो, यहाँ क्या हो जाएगा,
इवन करेंगे तो टू कहाँ से आ रहा है? नहीं, इवन करेंगे तो वन कहाँ से?
एक मिनट रुकिए जरा, एक मिनट, ऐसा करो वन लिख ही दिया है ना, तो इसको ऐसा करो आप क्या कर दो, ऑड कर दो, टू हटा दो। अब कर ही दिया उतना काम तो काहे के लिए करें, ऑड कर दो। एन को रखो कि आप क्या रखोगे, एन को पहले वन रख दिया, आप थ्री रखो, थ्री पे क्या आएगी वैल्यू यहाँ पर। अच्छा जब एन को आप वन रखेंगे, अच्छा एन को वन पे तो वैल्यू निकाल ही चुके हैं ना आप, वाई वन, सॉरी क्या कर रहा हूँ, हाँ ठीक तो कर रहा हूँ। एन को रखो थ्री, यहाँ क्या हो जाएगा, फाइव आएगा ना, वाई फाइव एट जीरो, यहाँ क्या आ जाएगा, थ्री स्क्वायर, थ्री रख रहे हैं ना आप, यहाँ पर एन को आपने क्या रखा था वन, यहाँ एन को क्या रखेंगे थ्री, थ्री स्क्वायर इंटू यहाँ क्या आ जाएगा वाई थ्री एट जीरो, और वाई थ्री की वैल्यू क्या निकाल चुके हैं आप, वन स्क्वायर इंटू वन, यानी ये हो जाएगा three square into one square into one. अभी सिमेट्री नहीं बनी। अब एन को फाइव रख देते हैं, तो जब एन को फाइव रखोगे तो यहाँ क्या आ जाएगा वाई सेवन एट जीरो, यहाँ क्या आ जाएगा फाइव रखा है ना आपने, फाइव का square into y five at zero, और वाई फाइव की वैल्यू निकाल चुके हैं आप, तो five square into three square into one square into one, यहाँ तक पहुँचे, फिर एन वाला रखते हैं हम, पहुँचे यहाँ तक। अब लास्ट में क्या रखेंगे, देखो वाई एन लाना है ना, तो दो दो का डिफरेंस हो रहा है ना इसमें, तो अगर वाई एन लाना है तो यहाँ पर एन को क्या रखेंगे, वाई एन आ जाए, एन माइनस टू रख दें, तो putting n minus two, putting N minus two. अब यहाँ पर आपकी गाड़ी पकड़ में आएगी। देखो जब एन माइनस टू रखेंगे तो यहाँ क्या आ जाएगा, यहाँ आ जाएगा वाई एन एट जीरो, और यहाँ क्या है एन माइनस टू रख रहे हैं ना, तो ये एन माइनस टू का स्क्वायर करोगे और यहाँ आएगा y n minus two at zero. अब पकड़िएगा, आपने जब एन लिखा तो यहाँ एन माइनस टू का स्क्वायर आया, जब इसको निकालोगे, इधर देखिए एन माइनस टू निकालोगे तो यहाँ पर एन माइनस फोर रखोगे तभी तो आएगा ना। देखिए आपको वाई एन निकालना है तो वाई एन निकालने के लिए आपको यहाँ क्या रखेंगे, वाई एन आ जाए, आप कहेंगे यहाँ एन माइनस टू रख दें, तो एन माइनस टू रखेंगे तो क्या हो जाएगा, यहाँ पर वाई एन आ जाएगा, और यहाँ क्या आएगा एन माइनस टू का होल स्क्वायर इनको वाई एन माइनस टू। अब आपको क्या चाहिए, वाई एन माइनस टू, तो वाई एन माइनस टू निकालने के लिए यहाँ क्या रखेंगे एन माइनस फोर, तो यहाँ पर जाएगा एन माइनस फोर का square y n minus four, तो यहाँ अगले स्टेप में क्या आएगा एन माइनस फोर का स्क्वायर, घटते घटते कहाँ तक जाएगा, ऑड है ना, घटते घटते ये जाएगा y seven y five y three y one तक पहुँचेंगे आप। और ये कम होते होते जा रहा है ना, तो कम होते होते कहाँ तक जाएगा, ऑड नंबर आएगा ना, y five y y three जाएगा, यानी कहाँ तक जाएगा, five square into three square into one square into one, यहीं तक जाएगा ना। तो ये आपका वाई एन एट जीरो निकल आया। समझ आई बात नहीं आई? ठीक, नोट करिए आप। मैं यही फंड आपको पकड़ना है, ये लास्ट निकालना यही आपको है, लेकिन हमको मालूम घटते घटते कहाँ तक जाएगा, वाई थ्री भी चाहिए, वाई टू भी चाहिए, वाई वन भी चाहिए, तो इसीलिए हमको वाई थ्री और वाई वन वाई फाइव पहले से निकालना पड़ता है। नोट करिए, केस नंबर टू लिखिए, व्हेन एन इज इवन, तो एन की वैल्यू क्या रखेंगे, दो चार छः एंड सो ऑन। तो पहले एन को टू रखते हैं हम, इन इक्वेशन पुटिंग ये इन इक्वेशन फाइव, एन को टू रखते हैं। अब जब टू रखोगे यहाँ क्या बन जाएगा, यहाँ बन जाएगा वाई फोर एट जीरो, यहाँ पर आपने टू रखा है two square into y two at zero, और वाई टू के वैल्यू क्या निकाल चुके हैं आप, जीरो, तो वाई टू जीरो है तो पूरा रिजल्ट क्या आ गया, जीरो आ गया ना। तो अगर आप एन को फोर रखते हैं यहाँ पर तो यहाँ क्या बन जाएगा, वाई सिक्स एट जीरो, यहाँ क्या आएगा, फोर रखा है ना, four square into y four at zero, और वाई फोर जीरो भी जीरो आ गया, तो सब जीरो चला आएगा ना। जब आप लास्ट में निकालोगे y n at zero, similarly जब वाई एन एट जीरो करोगे तो एक्चुअली में ये अल्टीमेटली तो वाई सिक्स वाई फोर आना है ना मल्टीप्लाई में,
वाई सिक्स है।
ये सब आएंगे ना बाद में, तो यानी वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो जीरो रहेगी ना, तो इसकी वैल्यू जीरो आएगी।